हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं Synonyms और फ्रेंड्स आज के लेक्चर में हम 50 जो वर्ड्स हैं उनके Synonyms हम देखेंगे और यहाँ जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से सही ऑप्शन क्या है, जो बेस्ट अल्टरनेटिव है उसको चूज़ करते हुए हमें फ्रेंड्स यहाँ आज के जो Synonyms हैं, जो वर्ड पावर है उसको हमें परफॉर्म करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, लेक्चर बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि जो वर्ड्स हैं ये इंपॉर्टेंट वर्ड्स का एक कलेक्शन है। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं, स्टार्ट करते हैं। देखिए बात है सब, बात करें सबसे पहला जो वर्ड लिखा है बेस्टाइल। बेस्टाइल की बात करें तो बेस्टाइल होता है फ्रेंड्स पाशविक। और पाशविक क्या होता है फ्रेंड्स? पाशविक का नाम सुनते ही हमें याद आता है ब्रूटिश। ब्रूटिश क्या है फ्रेंड्स? पाशविक होता है, मीन्स जिसमें आप कह देते हैं जो पशु प्रवृत्ति अगर किसी व्यक्ति में ज़्यादा है तो उसको आप कहते हैं पाशविक, बेस्टाइल। तो ब्रूटिस यानी वाइल्ड और अगली पे ना जाइए, सेलो पे ना जाइए, आंसर आपका क्या हो गया फ्रेंड्स? ब्रूटिश। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, बोस्टेरियस। और बोस्टेरियस क्या होता है फ्रेंड्स? बोस्टेरियस का मतलब होता है एक बड़े भद्दे तरीके से हंसना। क्लियर फ्रेंड्स? नॉइजी जो लाफिंग होती है उस नॉइजी लाफ्टर को हम क्या कहते हैं? बोस्टेरियस कहते हैं। और हैप्पी, टॉलरेंस, तो सीधा आंसर आपको यहाँ दिख रहा है नॉइजी एंड चीयरफुल। अब एक्साइटेड पे मत आ जाइएगा, कभी बोस्टेरियस को समझ के आप एक्साइटेड एक्साइटेड लगा लें, एक्साइटेड नहीं है फ्रेंड्स, ये क्या है? नॉइजी एंड चीयरफुल, ये इसका आंसर हो गया। क्लियर फ्रेंड्स? नेक्स्ट है फ्रेंड्स बोन होमी। और बोन होमी होती है मिलनसारी। और मिलनसारी बड़ा अच्छा वर्ड है, जानते हैं आप मिलनसार, मिलनसारी को। तो जो बोन होमी है वो क्या है फ्रेंड्स? वो है आप कह लिए, ये देखिए यूनिटी, टॉलरेंस, हैप्पीनेस, तीनों में कुछ नहीं है। यूनिटी नहीं है, टॉलरेंस नहीं है। टॉलरेंस क्या होता है? किसी सहनशीलता को आप टॉलरेंस कहते हैं। हैप्पीनेस नहीं है। तो हार्टली प्लीजेंटमेंट ऑफ मैनर यानी मिलनसारी, heartily pleasantment pleasement pleasantment of manner. Clear friends, ये क्या है? बोनहोमी है। और नेक्स्ट है फ्रेंड्स ब्रेवुरा। और ब्रेवुरा क्या होता है? ब्रेवुरा कहते हैं फ्रेंड्स साहसपूर्ण को। और साहसपूर्ण की अगर बात करें ब्रेवुरा की, तो ब्रेवुरा होता है friends spirited, dashing in execution, impression of supreme ease और फ्लॉडेड एयर।
तो फ्रेंड्स एक चीज़ और है यहाँ, ब्रेवुरा जो है, ब्रेवुरा क्या होता है? ब्रेवुरा एक्चुअल में फ्रेंड्स जो ग्रेट टेक्निकल स्किल होती है उसको भी कहा जाता है, यानी जो आपकी कुशलता होती है, योग्यता होती है, उसको आप क्या कहते हैं? ब्रवुरा कहते हैं। बात समझ में आ गई। और योग्यता और अगर कुशलता की बात कर रहे हैं तो आप ऑप्शन आपका फ्रेंड्स, फ्रेंड्स क्या होगा? ये होगा impression of supreme ease, impression of supreme ease. Clear friends. आगे फ्रेंड्स ब्रुअंट, ब्रुअंट कहते हैं तेज धक्का या आवेग को ब्रुअंट कहा जाता है। तो यहाँ आंसर आपका क्या हो गया फ्रेंड्स? ब्रुअंट की अगर बात कर रहे हैं तो लोड नहीं है, इम्पैक्ट। इम्पैक्ट क्या होता है फ्रेंड्स? आवेग होता है, कोई असर किसी चीज़ का होता है। तो वेट भी नहीं है, कॉन्सिक्वेंस भी नहीं है। तो आंसर आपका क्या हो गया ब्रुएंट का? इम्पैक्ट। क्लियर फ्रेंड्स। अब बात करते हैं बर्लेस्क की। बर्लेस्क होता है विडंबना या जिसको आप कहते हैं प्रहसन, विडंबना या प्रहसन। क्लियर फ्रेंड्स। तो ये क्या है? ल्यूडिक्रस नहीं है। A piece of literature or acting that mocks its original by grotesque exaggeration, ये आंसर इसका ओके हो गया। क्लियर फ्रेंड्स, बर्लेस्क। हालांकि लिटरेरी फॉर्म्स में भी हम बर्लेस्क को पढ़ेंगे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कैकोफोनी। कैकोफोनी होती है बेसुरापन, कैकोफोनस साउंड यानी बेसुरी आवाज। और कैकोफोनी की अगर बात कर रहे हैं फ्रेंड्स तो ऑब्वियसली क्या हो गया, देखिए discord of sound, discord of sound, disagreeable sound, harsh sound, jarring sound नहीं, डिस्कॉर्ड ऑफ साउंड आपका हो गया यानी बेसुरापन, कैकोफोनी। नेक्स्ट कह रहा फ्रेंड्स कैलस। और कैलस क्या होता है? कैलस होता है फ्रेंड्स कठोर, जिसको आप कहते हैं कठोर, वो कैलस। क्लियर। तो केयरलेस भी नहीं है कैलस की अगर बात कर रहे हैं तो। और फ्रेंड्स इसके बाद फॉरगेटफुल नहीं है, डिसेप्टिव और अनफीलिंग। अब देखिए ज़रा डिसेप्टिंग और अनफीलिंग पे आइएगा। डिसेप्टिंग होता है धोखेबाज, तो वो भी नहीं है, तो अनफीलिंग आपका हो गया कैलस। क्लियर फ्रेंड्स। हालांकि बिल्कुल एक्यूरेट इसने नहीं दिया अनफीलिंग, मुझे डाउट लग रहा है अनफीलिंग को, लेकिन के, अगर कैलस की बात कर रहे हैं मीनिंग की, तो फिर अनफीलिंग को आप यहाँ बेस्ट अल्टरनेटिव मार्क करें।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स कलमनी। कलमनी क्या होती है फ्रेंड्स? कलमनी कहते हैं देखिए जो झूठा आरोप होता है और जिसको आप कहते हैं, यहाँ तो मिथ्या लिखा है, ये वर्ड आता है कर्स। क्लियर फ्रेंड्स, कर्स को भी आप कलमनी कहते हैं। और एक आता है बैक बाइट, यानी जिसको आप कहते हैं चुगली, तो जो बैक बाइट होती है वो भी आपकी कलमनी होती है। क्लियर, यानी वो भी कर्स होता है, कलमनी होती है बैक बाइट। तो फ्रेंड्स जो बैक बाइट है, जो कलमनी है, उसको आप क्या कहें, यहाँ आंसर की बात करें कलमनी की, तो फ्रेंड्स देखिए हार्मफुल नहीं है, फॉरगेटफुल नहीं है, डिसेप्टिव नहीं है, तो अनफीलिंग हो गया। Clear friends. नेक्स्ट है फ्रेंड्स कैमरेडरी। और कैमरेडरी, कैमरेडरी होती है जो आपका, अ, जो गुड फीलिंग होती है, जो फ्रेंडली फीलिंग्स होती हैं, उनको हम कहते हैं फ्रेंड्स कैमरेडरी। क्लियर, यानी आप सीधा यहाँ Hindi में वर्ड लिखा है सखापन, सखा जानते हैं आप, ये फ्रेंडली फीलिंग्स, वो कैमरेडरी होती है। और आप सीधा आंसर आपको यहाँ मिल रहा है, क्या मिल रहा है फ्रेंड्स? फ्रेंडलीनेस। क्लियर, यानी फ्रेंडलीनेस, बात समझ गए। सस्पिशियन नहीं है, हॉस्टिलिटी नहीं है और फ्रैंक नहीं है। अच्छा, हॉस्टिलिटी क्या होती है? हॉस्टिलिटी होती है फ्रेंड्स आपकी जो दुश्मनी होती है। क्लियर, क्योंकि हॉस्टाइल कहते हैं आप एनिमी को, दुश्मन को। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कैंडिड, बहुत पूछा जाता है कैंडिड, बहुत अच्छा वर्ड है कैंडिड। और कैंडिड होता है फ्रेंड्स निष्कपट, जिसको आप कहते हैं फ्रैंक या निष्कपट। क्लियर फ्रेंड्स, तो आंसर आपका क्या हो गया कैंडिड की अगर आप बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली फ्रैंक आपका आंसर हो गया, क्योंकि एक्साइटेड नहीं है, ओवरजॉयड नहीं है, एंथुजियास्टिक नहीं है। सीधा आंसर क्या हो गया आपका? फ्रैंक, कैंडिड। और नेक्स्ट है friends capitulate. Capitulate emphasize, rush, overturn और सरेंडर। और कैपिचुलेट क्या होता है फ्रेंड्स? कैपिचुलेट होता है वास्तव में सरेंडर करना। सरेंडर करने को हम कैपिचुलेट कहते हैं। सरेंडर मतलब आत्मसमर्पण करना। क्लियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट वर्ड है कैप्रीसियस। कैप्रीसियस होता है मनमोजी, जिसको आप कहते हैं। और मनमोजी की अगर बात कर रहे हैं तो देखिए ग्रीडी, अनरिलायबल, कंसीटेड और स्टिंजी। तो यहाँ आपका कैप्रीसियस की बात करें तो फ्रेंड्स फिर आंसर आपका क्या हो जाएगा? अनरिलायबल हो जाएगा।
यानी मनमौजी का मतलब जिस पे आप विश्वास नहीं कर सकते। आपने कहा भैया ज़रा लो दस रुपये लो, ज़रा बाज़ार से दस रुपये की दही ला दो। आदमी मनमौजी है, गया गया, लाई लाई, ना लाई ना सही। तो क्या हो गया आंसर आपका? अनरिलायबल, क्योंकि वो कैप्रिसियस है, ग्रीडी भी नहीं है, कंसीटेड भी नहीं है, स्टिंजी भी नहीं है। तो आंसर क्या है फ्रेंड्स? अनरिलायबल। बात समझ में आई क्यों है, कैसे है? नेक्स्ट है फ्रेंड्स कार्नल। कार्नल है शारीरिक और सांसारिक। और शारीरिक और सांसारिक की अगर बात करें तो नेचुरल प्राकृतिक होता है, प्रिमिटिव प्राचीन होता है, स्पिरिचुअल आत्मिक होता है। जो सेंसुअल होता है, जो सेंसुअल प्लेजर, हम वर्ड सुना होगा हमने सेंसुअल प्लेजर। तो सेंसुअल प्लेजर क्या होता है हमारा? जो सांसारिक शारीरिक जो सुख होता है उसको हम कहते हैं सेंसुअल प्लेजर। तो सेंसुअल क्या हो गया फ्रेंड्स? शारीरिक हो गया, जिसका आपने दूसरा यहाँ नाम दे दिया कार्नल। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए आगे फ्रेंड्स कैटास्ट्रोफी। कैटास्ट्रोफी जानते हैं, हालांकि कैटास्ट्रोफी हमने जब ड्रामा पढ़ा था इस English Literature में तो वहाँ भी हमने कैटास्ट्रोफी पढ़ा होगा। तो कैटास्ट्रोफी को कहते हैं आप विध्वंस। क्लियर फ्रेंड्स? कैटास्ट्रोफी क्या है? ये है विध्वंस, यानी ग्रेट डिस्ट्रक्शन, डेवलपमेंट, डिपेंडेंस और डेंजर। तो आंसर क्या हो गया फ्रेंड्स इसका? डेफिनेटली ग्रेट डिस्ट्रक्शन हो गया। जो विनाश होता है, जो विध्वंस होता है या विनाश होता है उसे कहते हैं आप कैटास्ट्रोफी। नेक्स्ट फ्रेंड्स केविल, बहुत अच्छा वर्ड है केविल। और केविल क्या है फ्रेंड्स? केविल होता है देखिए to make fun, to find fault और टू इंसल्ट और टू विन। तो केविल क्या है? केविल है फ्रेंड्स दोष निकालना है, फाइंड फॉल्ट। आप बात करें मीनिंग की तो दोष निकालना है, फाइंड फॉल्ट है, जिसको आप कहते हैं केविल, दोष निकालना। क्लियर फ्रेंड्स? केविल दोष निकालना, to, to find fault. Next है फ्रेंड्स कैंटेंक्रस। कैंटेंक्रस होता है झगड़ालू या बिगड़ैल। और झगड़ालू और बिगड़ैल की बात अगर हो रही है फ्रेंड्स तो देखिए क्रॉस ग्रेन्ड नहीं है, परसीवियर, परवर्स इन टेम्पर नहीं है, इरिटेबल। डेफिनेटली फ्रेंड्स इरिटेबल होना चाहिए, लेकिन चलिए और देख लेते हैं, नहीं, शॉर्ट टेम्पर्ड, झगड़ालू और बिगड़ैल की बात है तो फिर इरिटेबल की जगह क्या आ गया आपका आंसर फ्रेंड्स? शॉर्ट टेम्पर्ड। क्योंकि जो झगड़ालू होता है शॉर्ट टेम्पर्ड होता है, बिल्कुल कुछ कहा आपने तुरंत उसको क्या है गुस्सा आ गया, वो शॉर्ट टेम्पर्ड व्यक्ति। Clear friends?
चलिए सेंसोरियस, सेंसोरियस होता है छिद्रान्वेषी, यानी छिद्रान्वेषी, और जिसको आप कह सकते हैं फिर छिद्रान्वेषी, शायद आपने नाम ना सुना हो तो सिंपल लैंग्वेज में कहूँ मैं, सेंसोरियस होता है friends hard, sorry not hard, harsh, और दूसरा कहते हैं आप रिजिड, और अगर Hindi में कहें तो कहें आप कठोर। क्लियर? सेंसोरियस, बात समझ में आ गई। सेंसोरियस क्या है? कठोर है, और जिसको आप हार्श कह रहे हैं, रिजिड कह रहे हैं, कठोर कह रहे हैं, वो क्या है? वो सेंसोरियस है। तो आंसर की बात करें, रूड, सार्केस्टिक, सेवरली क्रिटिकल और एनोइंग। तो फ्रेंड्स इसका जो डेफिनेट जो बेस्ट अल्टरनेटिव है वो है सेवरली क्रिटिकल। बात क्लियर? शॉविनिज्म, एक तो इसकी स्पेलिंग देके C H A U V I N I S M, chauvinism, और चौ नहीं कहलाता, शॉविनिज्म कहलाता है। और शॉविनिज्म क्या होता है फ्रेंड्स? जो अंधी राष्ट्रभक्ति होती है, जिसको आप कहते हैं अंधराष्ट्रीयता, अंधराष्ट्रीयता, तो उस अंधराष्ट्रीयता के लिए जो वर्ड आता है वो शॉविनिज्म आता है। क्लियर? यानी अगर आप आंसर की बात करें, इसका ऑप्शन की बात करें, तो ये हो गया फ्रेंड्स आपका blind patriotism. Clear friends? Blind patriotism. Next है फ्रेंड्स चाइड। और चाइड क्या होता है? देखिए चाइड होता है डांटना, फटकारना, और जिसको आप कहते हैं सिंपल में रिब्यूक। जो रिब्यूक है वो क्या है? चाइड है, यानी डांटना है। बात क्लियर फ्रेंड्स? क्योंकि मेक फन नहीं है, चीट नहीं है, डिप्राइव नहीं है। डिप्राइव, डिप्राइव क्या होता है फ्रेंड्स? डिप्राइव होता है वंचित करना किसी चीज़ को। चीट जानते ही आप क्या होता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कास्टी, चेस्टाइजमेंट। चेस्टाइजमेंट, और चेस्टाइजमेंट क्या होता है? पनिशमेंट होता है। चेस्टाइज करना पनिश करना होता है। चेस्टाइजमेंट पनिशमेंट, यानी जो दंड होता है उसको आप चेस्टाइजमेंट कहते हैं, पनिशमेंट आप कहते हैं। बात क्लियर हो गई फ्रेंड्स? तो आंसर आपका क्या हो गया? पनिशमेंट हो गया, चेस्टाइजमेंट। आगे बात करें सरकमलोक्यूशन। सरकमलोक्यूशन किसे कहते हैं फ्रेंड्स? सरकमलोक्यूशन कहते हैं कोई घुमा फिरा के बात करना। क्लियर फ्रेंड्स? और ये एक फिगर स्पीच भी हमने पढ़ी है सरकमलोक्यूशन।
यानी सिंपल सी बात करें तो जो इवेसिव टॉक होती है, इवेसिव टॉक वो क्या होती है फ्रेंड्स? वो सरकमलोक्यूशन होती है। और using more words than necessary, evasive talk, long speech, irrelevant details. तो क्या है फ्रेंड्स? ये है इवेसिव टॉक। क्लियर? और इवेसिव क्या होती है फ्रेंड्स? ये वर्ड शायद आपने नाम सुनना सुना हो, इवेसिंग। इवेसिंग होती है friends avoiding, avoiding talk. Clear friends? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड्स सरकमस्पेक्ट। और सरकमस्पेक्ट होता है फ्रेंड्स सावधान। और सावधान की अगर बात करें तो wary. Clear friends? Curious, cautious, prudent नहीं है। प्रूडेंट बड़ा अच्छा वर्ड है फ्रेंड्स, प्रूडेंट भी। प्रूडेंट क्या होता है फ्रेंड्स? प्रूडेंट होता है दूरदर्शी, यानी एक ऐसा व्यक्ति जो दूर तक की सोच लेता है वो होता है प्रूडेंट। क्लियर फ्रेंड्स? और इसी से एक वर्ड बनता है इसी की नाउन प्रूडेंस। प्रूडेंस क्या होता है फ्रेंड्स? प्रूडेंस दूरदर्शिता। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए आगे बढ़ते हैं क्लैंडस्टाइन। और क्लैंडस्टाइन क्या होता है? क्लैंडस्टाइन होता है गुप्त, जिसको आप कहते हैं गुप्त। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए आंसर भी देख लेते हैं ज़रा। कंसील्ड, कंसील्ड तो छिपा हुआ होता है, हाँ हो सकता है फ्रेंड्स आंसर। अब देखिए हिडन आ गया, हिडन है छुपा हुआ है, वो भी गुप्त है। और आ गया फ्रेंड्स प्राइवेट, प्राइवेट तो प्राइवेट है ही, ऑनेस्ट लाई। तो फ्रेंड्स आंसर तीनों चारों में क्या है फ्रेंड्स? प्राइवेट, क्लैंडस्टाइन अफेयर। आप इस वर्ड को याद रखिए, क्लैंडस्टाइन अफेयर। और क्लैंडस्टाइन अफेयर कैसे अफेयर होते हैं? वो होते हैं आपके गुप्त अफेयर, क्लियर, जिनको आप रिवील करना नहीं चाहते। तो प्राइवेट आपका यहाँ सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कंसीड। और कंसीड होता है स्वीकार करना। और स्वीकार करने की अगर बात कर रहे हैं फ्रेंड्स तो आंसर आपका क्या हो गया? Demand, approve, benefit, admit. Approve और एडमिट में कंफ्यूज हो सकते हैं आप। और कंसीड है फ्रेंड्स एडमिट, अप्रूव नहीं है एडमिट है। क्लियर, यानी स्वीकार करना। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कंजेनियल। कंजेनियल होता है अनुकूल। और अनुकूल की अगर बात करें कंजेनियल की, तो फ्रेंड्स जो किंडर्ड स्पिरिट, सबसे पहला ही आंसर इसने दे दिया अनुकूल, किंडर्ड स्पिरिट, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। कोल्ड, एग्जिस्टिंग एट और फ्रॉम बर्थ, वीक इन कैरेक्टर नहीं है फ्रेंड्स, किंडर्ड स्पिरिट यानी अनुकूल, कॉन्जेनियल।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स कॉनकॉमिटेंट। स्पेलिंग जरा देख लें, concomitant, C O N con, C O M I T A N T, concomitant. और कॉनकॉमिटेंट की बात कर रहे हैं, आप कहेंगे सहगामी, सहगामी क्रियाएं, मीन्स दैट विच अकम्पनीज और अटेंड्स, अकम्पनीज, विच अकम्पनीज, अकम्पनी कहते हैं साथ चलना। क्लियर? तो क्या हो गया फ्रेंड्स आंसर? कॉनकॉमिटेंट सहगामी हो गई, विच अकम्पनीज और अटेंड्स, यही हो गया। एग्रीबल फ्रेंड, कॉन्टेस्टेंट, कोलेबोरेटर, कोई नहीं है फ्रेंड्स। ये फर्स्ट वाला आंसर इसका ओके हो गया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कंटूर। कंटूर का नाम जरूर आपने अगर ज्योग्राफी पढ़ी होगी तो आपने सुना होगा कंटूर। हालांकि मैंने ज्योग्राफी नहीं पढ़ी फिर भी मैंने सुना है, नो प्रॉब्लम फ्रेंड्स। तो कंटूर क्या होता है? कंटूर होती है फ्रेंड्स जो आउटलाइन किसी चीज़ की होती है उसको आप कंटूर कहते हैं। यानी आंसर की बात करें राउट, अपीयरेंस और फ्रेम नहीं फ्रेंड्स, आंसर हो गया इसका आउटलाइन कंटूर। और कोजिटेट, कोजिटेट क्या होता है फ्रेंड्स? कोजिटेट होता है पॉन्डर। देखिए दूसरा वर्ड बड़ा प्यारा मैं दे रहा हूँ, पॉन्डर। पॉन्डर, अच्छा आंसर भी इसने पॉन्डर दे रखा है, ऑप्शन में भी दे रखा है फ्रेंड्स 79 पॉन्डर। पॉन्डर होता है यानी कॉजिटेट कहते हैं सोचना होता है, मेडिटेट करना होता है, यानी थिंक, मेडिटेट, पॉन्डर, ये Synonyms हैं फ्रेंड्स इसके। अब देखिए अब तो भाई मेडिटेट भी यहाँ मिल गया, पॉन्डर भी मिल गया और थिंक भी मिल गया। अब आप भी कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहाँ कौन सा वाला मैं ऑप्शन चूज़ करूँ। देखिए सारे ऑप्शन है फ्रेंड्स। मेडिटेट, टू टर्न और थिंक ओवर इन वंस माइंड। अब ये भी तो मेडिटेशन की डेफिनेशन दे रहा है, किसी चीज़ को अपने माइंड में रखना, मेडिटेट करना, पॉन्डर सोचना, थिंक डीपली। लेकिन चारों मिलते जुलते से हैं, लेकिन अगर आप अल्टीमेटली आपको आंसर चूज़ करना हो कोजिटेट का, तो आप चूज़ कीजिए फिर फ्रेंड्स मेडिटेट, क्योंकि जो कोजिटेट होता है वो होता है मेडिटेट करना। नियरेस्ट मीनिंग इसका क्या है फ्रेंड्स, वो है मेडिटेट। बात समझ में आ गई। चलिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स कॉग्निशन। और कॉग्निशन क्या होता है? अच्छा कॉग्निशन पढ़ा हो ना पढ़ा हो, लेकिन रिकॉग्निशन जरूर आपने पढ़ा होगा। क्लियर फ्रेंड्स? कॉग्निशन, कॉग्निशन को आप Hindi की अगर बात करें तो फ्रेंड्स कॉग्निशन को कह सकते हैं बोध।
बोध समझ सकते हैं आप, या जिसको बोध, चलिए बोध अगर नहीं जानते तो कहते हैं हम संज्ञान। कॉग्निशन होता है फ्रेंड्स संज्ञान। और संज्ञान भी नहीं समझते तो फिर एक वर्ड आता है उपलब्धि, जरूर आपने ये वर्ड पढ़ा होगा, संज्ञान, बोध और उपलब्धि, कॉग्निशन। क्लियर फ्रेंड्स? और संज्ञान, बोध, उपलब्धि की अगर बात कर रहे हैं कॉग्निशन की, तो आंसर क्या होगा? Knowledge, apprehension, knowing in the widest sense और टू बी कॉन्शियस ऑफ। तो friends knowing in the widest sense, जो वाइडेस्ट सेंस में जो नॉलेज होती है उसको आप कॉग्निशन कहते हैं। हालांकि देखिए नॉलेज, अप्रीहेंशन इन पे मत जाइएगा, ये भी मीन्स ये दूर के रिश्तेदार है कॉग्निशन के, सबसे नज़दीक का रिश्तेदार ये हो गया knowing in the widest sense. Clear friends? चलिए कोमोडियस, कोमोडियम, कोमोडियस होता है बड़ा, लंबा चौड़ा, कोमोडियस। और कोमोडियस की अगर बात करें सूटेबल, कन्वीनियंट, रूमी, स्पेसियस। तो फ्रेंड्स देखिए मिलता जुलता सा तो है, रूमी भी है आपका इसका Synonym, लेकिन रूमी की जगह आप, आप मार्क कीजिएगा स्पेसियस को, क्योंकि कोमोडियस क्या होता है वो स्पेसियस होता है। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स कॉम्प्लासेंट। और कॉम्प्लासेंट होता है उपकारी और सुशील। उपकारी को, सुशील को आप कहते हैं कॉम्प्लासेंट। और फ्रेंड्स कॉम्प्लासेंट की अगर बात करें तो डिजायरस ऑफ प्लीजिंग, हाँ बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स, पहला ही आंसर आपका मिल गया। ऑब्लाइजिंग, फसाइल, देखिए बड़ा अच्छा वर्ड है फ्रेंड्स फसाइल। फसाइल क्या होता है फ्रेंड्स? फसाइल विक्ट्री, यानी सहज, जिसको आप ईजिली अटेन कर सके वो फसाइल होता है। क्लियर फ्रेंड्स? शायद आपने सुना हो नाम या ना सुना हो फसाइल का। रेडी टू कंडोन, कंडोन क्या होता है फ्रेंड्स? कंडोन तो माफ़ करना होता है। क्लियर? चलिए, लेकिन आंसर की बात कर रहे थे हम कॉम्प्लासेंट की, तो डिजायरस ऑफ प्लीजिंग यानी उपकारी और सुशील, कॉम्प्लासेंट। और फ्रेंड्स स्पेलिंग भी ज़रा इसकी देख लें, अच्छी स्पेलिंग है, C O M P L A I S A N T, C O M P L A I S A N T, complaisant. और नेक्स्ट फ्रेंड्स कंपंक्शन। कंपंक्शन होता है रिग्रेट, यानी खेद को हम कंपंक्शन कहते हैं। तो कंपंक्शन की बात करें तो गिल्ट है, प्रीकिंग ऑफ कंसाइंस है, रिमोर्स है, तो रिमोर्स हो गया इसका क्लोजली रिजेम्बलिंग जो वर्ड है वो हो गया रिमोर्स।
क्लियर फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट वर्ड है हमारा कॉन्कर। कॉन्कर कहते हैं फ्रेंड्स, कॉन्कर होता है मिलना। और मिलने की अगर बात करें तो कैसे मिलना, टू रन टुगेदर नहीं है, मीट एट वन पॉइंट नहीं है, कोइंसाइड, एक्ट टुगेदर नहीं है, कोइंसाइड। क्लियर फ्रेंड्स, यानी कोइंसिडेंट सेम कहीं कोइंसाइड हो जाते हैं तो उसको हम कॉन्कर कहते हैं, मिलना। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कन्फाउंड। कन्फाउंड है अस्त व्यस्त करना, कन्फाउंड अस्त व्यस्त करना, और या आप कह सकते हैं इसको उलझाना, सीधा सीधा सा कहें उल्टाना या पलटना या उलझाना, कन्फाउंड। तो ओवरथ्रोन, बिल्कुल पहला ही आंसर आपका ठीक हो गया, ओवरथ्रो यानी पलटना, उलटना, उलझाना, overthrow. Confuse, throw into disorder, defeat in, नहीं कुछ नहीं है, सीधा फर्स्ट वाला आंसर इसका ओके है। नेक्स्ट फ्रेंड्स कॉन्सिक्रेट। कॉन्सिक्रेट होता है समर्पित करना, और दूसरा मीनिंग होता है इसका पवित्र करना। कॉन्सिक्रेट समर्पित करना और पवित्र करना। पवित्र करने की बात करें टू रेंडर होली, वनरेबल, होलोड और डिवोटेड। तो फ्रेंड्स आंसर क्या हो गया इसका, टू रेंडर होली, ये वाला आंसर आपका ओके हो गया। Consecrate, to render holy. Contingent, और कॉन्टिंजेंट क्या होता है फ्रेंड्स, कॉन्टिंजेंसी एक वर्ड आपने सुना होगा, कॉन्टिंजेंसी लीव, जिसको आप कहते हैं कैजुअल लीव। और हमेशा ही मैं कहता हूँ अपने कॉलेज में ही मैं कहता हूँ भाई ये कैजुअल लीव नहीं होती है, कॉन्टिंजेंसी लीव होती है। सही वर्ड है कॉन्टिंजेंसी, आकस्मिक। क्लियर फ्रेंड्स, तो आकस्मिक से ये वर्ड आया है, कॉन्टिंजेंसी से कॉन्टिंजेंट। तो कॉन्टिंजेंट क्या हो गया फ्रेंड्स, एक्सीडेंटल हो गया फिर तो। क्लियर फ्रेंड्स, आंसर क्या है इसका, एक्सीडेंटल। और जस्ट ए मिनट फ्रेंड्स, इसमें मुझे तो यहाँ भी डाउट लग रहा, नॉट सर्टेन टू हैपन। अच्छा, नॉट जो घटित होने के लिए निश्चित नहीं है, हाँ वो भी तो, वही तो एक्सीडेंटल होता है भाई। एक्सीडेंटल क्या है, नॉट सर्टेन टू हैपन। तो जब नॉट सर्टेन टू हैपन दे रहा तो सीधा सीधा आप एक्सीडेंटल पे ही क्लिक करें। क्लियर फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं कॉन्ट्राबैंड। और एक चीज़ बता दूं, यहाँ जो ऑप्शन है अगर आप माइन्यूटली देखेंगे तो मोर देन वन ऑप्शन आपको यहाँ सही मिल जाएंगे, यानी डिफरेंस बड़ा कम दे रखा है यहाँ बुक में, इसमें जो ऑप्शंस हैं डिफरेंस बड़ा कम है फ्रेंड्स।
कॉन्ट्राबैंड क्या होता है? कॉन्ट्राबैंड होता है जो निषिद्ध व्यापार होता है। आप अगर बात करें इसकी तो निषिद्ध जो व्यापार होता है उसको आप कहते हैं कॉन्ट्राबैंड। और निषिद्ध व्यापार, निषिद्ध किसे कहते हैं फ्रेंड? निषिद्ध होता है एक ऐसा व्यापार जिसको आप क्या करते हैं जो लीगल नहीं होता, यानी जो इलीगल होता है। और इलीगल के नाम क्या आ गया फ्रेंड्स? इलीगल ट्रैफिक, तो ट्रैफिक तो है नहीं, तो स्मगल्ड जो गुड्स होती है उनको आप कहते हैं कॉन्ट्राबैंड। क्लियर फ्रेंड्स, यानी स्मगल्ड गुड्स। कन देखिए excluded by law, prohibited, prohibited हो सकता है। प्रोहिबिटेड क्या है? जो आ, मान्य नहीं है, निषिद्ध है। लेकिन जब आपको स्मगल्ड गुड्स ऑलरेडी दिख रहा है तो आप प्रोहिबिटेड पे मत जाइएगा। क्लियर, क्योंकि प्रोहिबिटेड रिश्तेदार है इसका, कॉन्ट्राबैंड का। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कोरोलरी। और कोरोलरी क्या है? परिणाम होता है, उपसाध्य होता है कोरोलरी। क्लियर। और यानी कैसा परिणाम जिसको आप कहते हैं कॉन्सिक्वेंस। कॉन्सिक्वेंस क्या हो गया आपका? कोरोलरी हो गया, कॉन्सिक्वेंस। क्लियर फ्रेंड्स, तो कॉन्सिक्वेंस यहाँ इसका ऑप्शन आपका ओके हो गया। रिजल्ट, सप्लीमेंट, इजी इंटरफेरेंस नहीं, कॉन्सिक्वेंस। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कोरोबोरेट। और कोरोबोरेट होता है समर्थन करना। और समर्थन करना, और फ्रेंड्स समर्थन क्या आप ये कहिए कंफर्म करने को हम कोरोबोरेट कहते हैं, to confirm. Clear friends, make certain, ascertain, ensure नहीं, कुछ नहीं, कंफर्म है, कोरोबोरेट करना, कंफर्म करना। चलिए नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स क्रेवन। क्रेवन होता है कायर, जिसको आप डास्टर्ड भी कहते हैं। डास्टर्ड वर्ड सुना होगा आपने, डास्टर्ड फ्रेंड्स बड़ा अच्छा वर्ड है, खूब एग्जाम में पूछा जाता है। और या आप कहते हैं कावर्डली। क्लियर फ्रेंड्स, अच्छा चलिए आज का एक क्वेश्चन है आपके लिए, मुझे कमेंट करके बता देना कि जो कावर्डली है वो क्या है, ये एडवर्ब है क्या? बस एल वाई आपको दिख रहा है, बस मुझे कमेंट करके बता दे ये वर्ड एडजेक्टिव है या एडवर्ब है। क्लियर फ्रेंड्स, क्योंकि जैसे अगर हम हैप्पी की बात करें, हैप्पी, तो इसमें जब एल वाई लग जाता है वर्ब में तो ये क्या हो जाता है, हैप्पीली हो जाता है। क्लियर फ्रेंड्स, अच्छा जब हैप्पी से हैप्पीली हो गया तो कावर्ड से कावर्डली हो गया, तो हैप्पीली और कावर्डली क्या दोनों एडवर्ब हैं? और कावर्डली वास्तव में एडवर्ब है कि एडजेक्टिव है, क्या है? चलिए फ्रेंड्स आगे है डॉन्ट। डॉन्ट किसे कहते हैं? डॉन्ट कहते हैं फ्रेंड्स डराने को।
और डराने की बात करें तो डिस्करेज करना, यानी हतोत्साहित करना। वैसे क्या डराना फ्रेंड्स, वैसे डराना कुछ नहीं है यहाँ। डॉन्ट कहते हैं डिस्करेज करना किसी को, यानी निरुत्साहित करना। Clear friends. Disable, terrify, tackle कुछ नहीं है, तो चलिए अलग अलग ऑप्शन दे रखे हैं इसने सब। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड्स डैंक। और डैंक क्या होता है फ्रेंड्स? डैंक होता है डैम्प, जिसको आप कहते हैं गीला, डार्क, ग्लूमी, इल, कुछ नहीं है फ्रेंड्स, डैम्प है। डैम्प क्या है? डैम्प है गीला, और जिसको आप कहते हैं डैंक। क्लियर फ्रेंड्स, डैम्प पहला वाला आंसर आपका ओके हो गया। चलिए डास्टर्ड की बात हो रही थी, डास्टर्ड आ गया। डास्टर्ड क्या है? कावर्डली है, एक कायर व्यक्ति डास्टर्ड होता है। Lack of courage, shrinking from danger, one who does a brutal act without giving his victim a chance, कुछ नहीं फ्रेंड्स, कावर्डली फेलो डास्टर्ड है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स डार्थ। डार्थ क्या होती है? कमी होती है, किसी चीज़ का अभाव जो होता है वो डार्थ होता है। दुर्बलता, दुर्लभता जो होती है वो होती है डार्थ, कमी। तो इसकी अगर बात करें तो स्कैरसिटी आपको दिख रहा है, देखिए स्कैरसिटी, और स्कैरसिटी कमी होती है। नेक्स्ट फ्रेंड्स डिबाकल। डिबाकल क्या होती है? पराजय होती है, यानी डाउनफॉल को आप डिबाकल कहते हैं, डाउनफॉल। क्लियर फ्रेंड्स, डिबाकल क्या है? डाउनफॉल है। अनेबल, डिपार्ट और ऑब्स्ट्रक्ट कुछ नहीं, बस डाउनफॉल आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स डेबिलिटी। डेबिलिटी क्या होती है? डेबिलिटी होती है वीकनेस, यानी जो कमजोरी होती है उसको आप कहते हैं डेबिलिटी। क्लियर फ्रेंड्स। और डिक्रेपिट, डिक्रेपिट होता है जन जर्जर या जिसको आप कहते हैं जीर्ण, यानी डिक्रेपिट होता है किसी चीज़ को वीक करना फ्रेंड्स, मेक वीक जो होता है वो डिक्रेपिट होता है। स्पेलिंग जरा बढ़िया सी है, D E C R E P I T, decrepit. Clear, spelling पे भी ध्यान दें। तो यहाँ आंसर की बात करें तो मेड वीक हो गया डिक्रेपिट। और फ्रेंड्स डिस्पाइकेबल, डिस्पाइकेबल, डिस्पाइजकेबल क्या होता है? डिस्पाइजकेबल होता है फ्रेंड्स घृणित, डिस्पाइज से बना है डिस्पाइकेबल। क्लियर फ्रेंड्स। और घृणित की अगर आप बात कर रहे हैं तो फिर आपको टेंजेंटली, टेंजेंथी नहीं है, डिफ़िकल्ट नहीं है, कंटेम्प्ट, कंटेम्प्टिबल, सॉरी लेंथ ही दे रखा है इसने, ये कंटेम्प्टिबल है, ये वाला आंसर आपका ओके हो गया फ्रेंड्स, घृणित, डिस्पाइजेबल और कंटेम्प्टेबल, घृणित। क्लियर फ्रेंड्स। और लास्ट वर्ड है आज के लेक्चर का, वो है फ्रेंड्स डिपोर्ट। और डिपोर्ट क्या होता है? डिपोर्ट होता है फ्रेंड्स निर्वासित करना। निर्वासित तो समझ गए आप डिपोर्ट।
Clear friends? और निर्वासित करना यानी बैनिश करना होता है सिंपल वे में अगर कहें तो लीव, इम्प्रिजन, बैनिश। तो आंसर आपका क्या हो गया फ्रेंड्स? आंसर हो गया बैनिश। बात क्लियर फ्रेंड्स? लेक्चर आज का कंप्लीट करते हैं और आई होप एंजॉय कर रहे होंगे, मज़ा आ रहा होगा सीखने में। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Now thanks for watching this video.